नमस्कार, आप देख रहे हैं UP Tak और मैं हूं रजत सिंह। उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव यानी उपचुनाव की चर्चा शुरू हो गई है। आजमगढ़ में खेल बदलने जा रहा है। दरअसल आजमगढ़ से समाजवादी पार्टी अपने प्रत्याशी को बदल सकती है। फिलहाल आजमगढ़ में समाजवादी पार्टी ने Sunil Anand को टिकट दिया। इसके बाद ये बड़ी चर्चा थी कि Sunil Anand कौन है, इनको लेकर क्यों Akhilesh Yadav ने फैसला लिया। दलित यादव गठजोड़, दलित यादव मुस्लिम गठजोड़ की बात की जा रही थी, लेकिन अब पार्टी के सूत्र जो कह रहे हैं वो अपने आप में बहुत बड़ी खबर है। दरअसल समाजवादी पार्टी के सूत्र ये कह रहे हैं कि अब सपा वहां से अपना जो उम्मीदवार है वो बदल सकती है और नया उम्मीदवार कौन हो सकता है, उनमें दो नाम सबसे आगे चल रहे हैं। पहला नाम है Dimple Yadav का, जो कि Akhilesh Yadav की पत्नी है। इससे पहले वो सांसद भी रह चुकी हैं, लेकिन उनका उपचुनाव में ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहा है। वहीं दूसरा नाम चल रहा है Dharmendra Yadav का। Dharmendra Yadav भी Akhilesh Yadav के परिवार से हैं और वो भी सांसद रह चुके हैं। ऐसे में किसी एक को वहां से उतारा जा सकता है। फिलहाल पार्टी के जो सूत्र कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि इन्हीं दोनों नामों की चर्चा है। दरअसल जब Akhilesh Yadav ने Sunil Anand का नाम लिया तब से भी इस बात की चर्चा शुरू हो गई थी कि क्या ये एक सक्सेसफुल कॉम्बिनेशन है, क्या Akhilesh Yadav ने कोई गलती तो नहीं कर दी है। तमाम विशेषज्ञ कह रहे थे कि Akhilesh Yadav के सामने बड़ी चुनौती है। इससे पहले जब आजमगढ़ में लोकसभा के चुनाव हुए थे दो हज़ार उन्नीस में, तब Akhilesh Yadav वहां से खुद चुनाव लड़े थे। तब बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी का गठबंधन था। तब भी ये आरोप लगाया, Akhilesh Yadav ने खुद आरोप लगाया कि जो बसपा का वोट बैंक था, यानी कि जो दलित जाटव वोट बैंक था, उसका ट्रांसफर Akhilesh Yadav की पार्टी यानी सपा के साथ नहीं हो पाया, क्योंकि आजमगढ़ का जो अपना स्थानीय समीकरण है उसमें यादव वर्सेस दलित की पॉलिटिक्स बहुत पुरानी रही है। ऐसे में Akhilesh Yadav ने Sunil Anand को एक तरीके से उतार कर एक नया गेम प्लान किया था, एक तरीके से एक नया रिस्क लिया था। लेकिन अब ये कह रहे हैं कि आजमगढ़ में बहुत ही भारी मात्रा में इसका विरोध हो रहा है, यानी कि जो आजमगढ़ के स्थानीय नेता हैं वो स्थानीय जो पार्टी के काडर है वो Akhilesh Yadav के सामने अपना बहुत बड़ा विरोध जताया है और इस विरोध के बाद Akhilesh Yadav जो है वो अपना मन बदलते हुए दिख रहे हैं। पार्टी के सूत्र कह रहे हैं कि अब किसी परिवार के ही सदस्य को वहां से मैदान में उतारा जा सकता है। इससे पहले भी Dimple Yadav के नाम की चर्चा चल रही थी, लेकिन ऐन वक्त पर Akhilesh Yadav ने वहां से सुनील को मैदान में उतारने का फैसला लिया था। दरअसल कहा यह जा रहा था कि Dimple Yadav का जो उपचुनाव में हारने का है, वो राज बब्बर से इससे पहले भी उपचुनाव में हार चुकी हैं, तो उनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं रहा है। ऐसे में Akhilesh Yadav इस बात की रिस्क रिस्क नहीं लेना चाह रहे थे कि वो Dimple Yadav को चुनावी मैदान में उतारें। वहीं Dharmendra Yadav को लेकर भी लंबे समय से चर्चा है, लेकिन एक जो आरोप समाजवादी पार्टी के ऊपर लगता रहा है कि वो एक परिवारवादी पार्टी है, Akhilesh Yadav इस छवि को तोड़ने की कोशिश लगातार कह रहे हैं कर रहे हैं और वो समीकरणों को साधने की कोशिश कर रहे हैं। जिस तरीके से राज्यसभा में उन्होंने जयंत यादव को भेजा, उसी तरीके से अब वो Sunil Anand को लाकर वो दलित पॉलिटिक्स को साधने की कोशिश कर रहे हैं। दरअसल बीजेपी जब से बसपा की वोट बैंक को अपनी तरफ से साधने की कोशिश कर रही है, तभी से Akhilesh Yadav भी ये कोशिश कर रहे हैं। ये चुनाव के पहले यानी कि जो विधानसभा के चुनाव थे उसके पहले भी ये देखने को मिला था। अगर आप देखिए तो विधानसभा चुनाव से पहले अंबेडकर वाहिनी बनाकर Akhilesh Yadav पॉलिटिक्स करने की कोशिश कर रहे थे। अब आजमगढ़ में अगर Sunil Anand चुनाव लड़ते हैं तो इस पॉलिटिक्स पर और एक मजबूत कदम होगा। लेकिन तो हो सकता है कि पार्टी अगर प्रत्याशी बदल देती है, यानी Dimple Yadav Dharmendra Yadav में से किसी को टिकट देती है, तो Akhilesh Yadav के ऊपर एक बार फिर से वो आरोप लगेगा जो आरोप चंद्रशेखर ने इससे पहले लगाया था। चंद्रशेखर उनसे गठबंधन चाह रहे थे, जब उनका गठबंधन नहीं हुआ तो उन्होंने कई गंभीर आरोप लगाए थे। उन्होंने Akhilesh Yadav को दलित विरोधी तक बताया था। तो अखिलेश अगर ये बदलते हैं तो भी रिस्क है और जिसके साथ वो लड़ रहे हैं वो भी रिस्क है। हम आपको बता दें कि Sunil Anand आजमगढ़ के पूर्व बामसेफ के जो नेता थे बलिहारी बाबू, उनके लड़के हैं। बलिहारी बाबू कांशी राम के साथ बहुत दिनों तक काम करते रहे। वो बहुजन समाज पार्टी के कोर नेताओं में से रहे, उन्होंने वो उनके संस्थापक सदस्यों में रहे, कांशी राम के बहुत करीबी रहे और पूर्वांचल के के अंदर जो दलित बड़े दलित नेता हैं उनमें बलिहारी बाबू का नाम बड़ी चर्चा रहा। लेकिन मायावती से टकराव के बाद उन्हें पार्टी से किनारे कर दिया गया। वो कांग्रेस में भी गए, उसके बाद वो लौट कर समाजवादी पार्टी में आए। अब उनके बेटे Sunil Anand को जिस तरीके से सपा ने मैदान में उतारा है तो बड़ी चर्चा है। लेकिन वहीं दूसरी ओर अगर हम बात करें तो बी एस पी ने गुड्डू जमाली को मैदान में उतारा है और बी जे पी ने निरहुआ को मैदान में उतारा है। एक बात यह भी कही जा रही है कि निरहुआ यानी कि दिनेश लाल यादव को मैदान में उतरने से यादव वोट बैंक में एक टूट हो सकती है और यह भी बड़ा कारण हो सकता है कि Akhilesh Yadav यहां से डिंपल या Dharmendra Yadav को टिकट दे दें। जब भी इस बात की ऑफिशियल कंफर्मेशन हो जाएगा, यानी कि जैसे ही पार्टी की तरफ से इस बात की पुष्टि की जाएगी, UP Tak आपको तुरंत बताएगा। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।